हेलो स्टूडेंट, तो आप लोगों का नवंबर में U P P C L T G two का एग्ज़ाम है और अभी एग्ज़ाम में कुछ दिन बचे हुए हैं। जैसे आप लोग कुछ बच्चों का तीन को है, कुछ का लास्ट में अट्ठारह को भी एग्ज़ाम है। तो बहुत सारे बच्चे कुछ ऐसी हरकतें या एक्टिविटी करते हैं फाइनल टाइम पर जिससे उन्हें एग्ज़ाम में नुकसान पहुंच जाता है। मैं अपने अगर अनुभव के अनुसार आपको कुछ बिंदु बताऊं तो उनको ज़रा ध्यान से सुनिएगा और ध्यान दीजिएगा। बेटा जब एग्ज़ाम नज़दीक होता है, जैसे भी दस बारह दिन का समय है, तो मेरा सजेशन आप लोगों को ये है कि आप कुछ भी नया पढ़ने का ट्राई ना करें जितना आप लोगों ने पढ़ा है, क्योंकि कंपटीशन उन्हीं के बीच में है जिन्होंने पहले से प्रॉपर तैयारी की है, जिन्होंने एडमिट कार्ड आने के बाद में अपने नोट्स उठाए हैं। मैं रियली बता दूं उनको दिक्कत होती ही है। तो जो आप लोगों ने पुराने बच्चों ने जितनी मेहनत की है उनके लिए तो मैं यही कहूँगा कि देखो बच्चों, फाइनल टाइम पर आप लोगों को कुछ भी नया नहीं पढ़ना है। जो आपने पढ़ा हुआ है ना उसी को बीस बार तीस बार उसी को रिवाइज रिवाइज और रिवाइज करते रहिए। ऑब्जेक्टिव फाइनल टाइम पर बहुत लिमिटेड प्रैक्टिस करने चाहिए। तो एक आप ऐसा कुछ सेट कर सकते हैं कि सिर्फ आप डेढ़ से दो घंटे ही अपना ऑब्जेक्टिव को प्रैक्टिस करें और ऐसे ऑब्जेक्टिव पे समय ख़राब ना करें जो बहुत आप लोगों को नॉर्मली पॉइंट पता हो। अगर ऑब्जेक्टिव लगाने हैं तो उनकी जगह पर आप पचास ऑब्जेक्टिव के जगह पर अगर आप छोटे मोटे न्यूमेरिकल अगर सॉल्व करेंगे या इंपॉर्टेंट पॉइंट को रिवाइज करेंगे तो उसका डेफिनेटली आप लोगों को बेनिफिट मिलेगा। लेकिन फिर भी बच्चे को कॉन्फिडेंस आ जाए, इसीलिए वो थोड़ा सा टाइम एक घंटा दो घंटा तक अपना ऑब्जेक्टिव पर दे सकता है। साथ में जो आप लोगों ने शॉर्ट नोट्स तैयार किए हैं, फॉर्मूला तैयार किए हैं, उनको बार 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 रिवाइज करते रहना है। अब बच्चा कहता है कि सर मॉक टेस्ट लगाएं क्या? यदि आप प्रतिदिन दस मॉक टेस्ट लगा लेंगे कोई बेनिफिट नहीं, आपको सिर्फ और सिर्फ एक मॉक टेस्ट लगाने की ज़रूरत है प्रतिदिन, क्योंकि उस मॉक टेस्ट में अगर मैं उस मॉक टेस्ट की स्टेज की बात करता तो वो पहले लगाने का कुछ बेनिफिट था, अगर कुछ कमियां थी उन पर काम किया जा सकता है। अब आप कमियों पे काम करने का समय नहीं है दोस्त। अब जितना आप लोगों की कैपेबिलिटी है और क्षमता है उसका इस्तेमाल करके पेपर को पास करने का समय है। तो फाइनल टाइम पर एक तो आप ये गलती ना करें कि लगातार आपने थ्योरी को पढ़ना बंद कर दिया और सिर्फ आप ऑब्जेक्टिव को प्रैक्टिस कर रहे हैं, नंबर वन, जो कि मेजर ड्रॉबैक है बेटा। दूसरा, अपने थ्योरी के रिवीजन पर ज़्यादा फोकस करेंगे। थर्ड, अपने शॉर्ट नोट्स और फॉर्मूला बुक को पढ़ना ना भूलें और मॉक टेस्ट सिर्फ आप एक लगा लेंगे तब भी सफिशिएंट है। और जब एडमिट कार्ड आ गया है तो बच्चे अपनी सेल्फ स्टडी को कम कर देते हैं और टीचरों के ऊपर डिपेंडेंसी ज़्यादा रखते हैं, खासकर टीचर तो नहीं कहूँगा, यूट्यूबर्स के ऊपर डिपेंडेंसी ज़्यादा कर देते हैं। ये भी आजकल फेल होने का मुख्य कारण है, क्योंकि टीचर, हम लोग या कोई भी आप लोगों के साथ एग्ज़ाम हॉल में नहीं जाएंगे। इसीलिए आपको ये ध्यान रखने की ज़रूरत है कि खुद से सेल्फ स्टडी करिए, क्योंकि आपको खुद अकेले जाना है एग्ज़ाम हॉल में। तो थोड़ा बहुत बस इंटरेक्शन रखिए टीचरों के साथ में, जिससे आपको मोटिवेशन मिल जाए। अदरवाइज अपनी सेल्फ स्टडी पे बहुत ज़्यादा फोकस करने की आप लोगों को आवश्यकता है। साथ ही आप लोग मोटिवेट रहें तो मैं डेली दो दो तीन तीन छोटी छोटी वीडियो के माध्यम से आप लोगों को जगा कर रखने का काम भी करूंगा। साथ ही कुछ मैराथन सेशन भी है, जैसे शाम को सात बजे पावर, मशीन, मेजरमेंट, इन सब का रिवीजन मैं आप लोगों को लगवा कर ही पेपर में भेजने वाला हूँ। तो बाबा केदार आप लोगों की मेहनत का फल आपको दे। तो जय हो बाबा केदारनाथ। धन्यवाद।